हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अखिल और आज की इस वीडियो में हम triangle से पार्ट सेवन करेंगे। इसमें हम त्रिभुजों के जितने भी केंद्र होते हैं वो और वो जिनसे बनते हैं वो, उन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आप हेडिंग डाल दीजिए त्रिभुजों के केंद्र। तो किसी भी त्रिभुज में पांच प्रकार के केंद्र होते हैं, जिसमें पहला आता है केंद्रक या इसको गुरुत्व केंद्र बोला जाता है और इंग्लिश में इसको centroid बोला जाता है, जो कि माध्यिका से मिलकर बना होता है। दूसरा आता है अंतः केंद्र, जो कि कोण समद्विभाजक से मिलकर बना होता है। तीसरा आता है परिकेंद्र, जो कि लंब समद्विभाजक या लंबार्धक भी इसको बोला जाता है, इनसे मिलकर बना होता है। चौथा आता है लंब केंद्र, जो कि शीर्ष लंब या अभिलंब से मिलकर बना होता है। और लास्ट और पांचवा आता है बाह्य केंद्र, जो कि बाह्य कोण समद्विभाजक से मिलकर बना होता है। अब देखो एक एक करके हम इन सब के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला आएगा इसमें केंद्रक। तो जो केंद्रक होता है वो माध्यिका से मिलकर बना होता है। अब देखो ये माध्यिका क्या चीज़ होती है, तो माध्यिका शीर्ष के सामने वाली भुजा के मध्य बिंदु से मिलाने वाली रेखा को माध्यिका कहते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, मान लीजिए कोई त्रिभुज में इस प्रकार से ड्रॉ करता हूँ ए बी सी, यही कोई त्रिभुज है ए बी सी, इसकी भुजाएं हैं। तो इसमें लिखा है शीर्ष के सामने, तो अगर मैं ये वाला शीर्ष लेता हूँ तो इसके सामने कौन सी भुजा है, भुजा बी सी है। तो शीर्ष के सामने वाली भुजा के मध्य बिंदु, मध्य बिंदु का मतलब जहाँ पे बी सी दो बराबर भागों में बांटती है। तो मान लीजिए यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट है ये इसको दो बराबर भागों में बांटता है, इसको मैं डी मानता हूँ। तो जितनी वैल्यू बी डी की होगी उतनी ही वैल्यू किसकी होनी चाहिए, डी सी की होनी चाहिए। ये इसका मध्य बिंदु हो गया। अब मैं ए और डी को अगर मैं इसको इस प्रकार से मिलाता हूँ तो ये जो रेखा होगी ये माध्यिका कहलाएगी। ठीक है, यही चीज़ मैंने इसमें लिखी है कि शीर्ष के सामने वाली भुजा के मध्य बिंदु से मिलाने वाली रेखा को माध्यिका कहते हैं। इसी प्रकार से देखो ये वाला अगर मैं शीर्ष लेता हूँ तो इसके सामने अगर मैं ऐसे ड्रॉ करता हूँ तो जो माध्यिका होगी ये बी ए को दो बराबर भागों में बांटेगी। अगर मैं यहाँ पे ई मानता हूँ तो जितनी वैल्यू ए ई की होगी उतनी ही वैल्यू किसकी होनी चाहिए, ए बी की होनी चाहिए। और अगर मैं एक तीसरी माध्यिका यहाँ से ड्रॉ करता हूँ इस प्रकार से, तो जितनी वैल्यू इसकी होगी उतनी ही वैल्यू इसकी होनी चाहिए। तो यहाँ पे अगर मैं एफ मानता हूँ यानी ए एफ बराबर होना चाहिए एफ सी के। ठीक है, तो ये तीनों माध्यिकाएँ मैंने इसमें बना दी। अब जहाँ पे ये तीनों माध्यिकाएँ मिलती हैं, ये जो पॉइंट होता है, ये जो प्रतिच्छेदन बिंदु होता है, इसको हम केंद्र कहते हैं। और अगर इसकी डेफिनेशन की बात करूं तो त्रिभुज की तीनों माध्यिकाएँ, तीनों जो माध्यिकाएँ हैं जिस बिंदु पर मिलती हैं, जहाँ पर ये मिल रही हैं वह बिंदु केंद्र कहलाता है, जो कि मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि माध्यिका किसे कहते हैं और केंद्रक किसे कहते हैं। अब देखो इसके कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपको पता होनी चाहिए। तो इसमें पहली प्रॉपर्टी आती है कि माध्यिका आधार को दो बराबर भागों में बांटती है, जो कि मैंने अभी आपको बोला। तो अगर मैं एक त्रिभुज आपको इस प्रकार से बना के दिखाता हूँ, ये ए है, ये बी है, ये सी है। तो यहाँ से अगर मैंने एक माध्यिका डाल दी तो माध्यिका क्या करती है, इसको दो बराबर भागों में बांटती है। तो अगर मैं यहाँ पे डी मानता हूँ तो जो बी डी की वैल्यू होगी वो डी सी के बराबर होगी, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा है। माध्यिका आधार को दो बराबर भागों में बांटती है। अब बराबर भागों में बांटने का मतलब क्या है कि अगर मैं इनका अनुपात निकाल दूं तो इनके बीच का जो अनुपात होगा वो एक अनुपात एक का होगा। ठीक है, जो बी डी अनुपात डी सी होगा वो होगा एक अनुपात एक, यानी जितनी वैल्यू इसकी होगी उतनी ही इसकी होगी। अगर इसकी वैल्यू पाँच होती है तो ये भी पाँच होगी, इसकी वैल्यू पंद्रह होगी तो ये भी पंद्रह होगी। ठीक है, तो ये आपको अनुपात समझ में आ गया होगा। अब देखो, अगर मैं ये वाले त्रिभुज की बात करूँ, यहाँ पे दो त्रिभुज बन रहे हैं, एक त्रिभुज बन रहा है ए बी डी और दूसरा त्रिभुज बन रहा है ए डी सी। तो अगर मैं इन दोनों त्रिभुज की बात करता हूँ तो इनका क्षेत्रफल अगर मैं निकालना चाहूँ तो कैसे निकालूंगा। देखो, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो बेस इंटू हाइट, यानी एक बटा दो इंटू आधार गुणा ऊंचाई। अब देखो, आधार तो दोनों का ये है, इसका आधार ये वाला है और इसका आधार ये वाला है। तो अगर मैं ये वाले त्रिभुज की बात करता हूँ तो एक बटा दो इंटू बेस मैंने एक माना है तो यहाँ पे एक हो जाएगा इंटू। अब देखो इसमें हाइट क्या हो जाएगी। देखो, किसी भी त्रिभुज में जो ऊंचाई होती है वो आधार पर नब्बे डिग्री का कोण बनाती है। जहाँ पर नब्बे डिग्री का इस प्रकार से कोण बनेगा उसको हम हाइट बोलेंगे। तो अगर मान लीजिए ये इसकी हाइट है, इसको अगर मैं एच नाम दे देता हूँ तो यहाँ पे जो इसकी हाइट होगी, जो ए बी डी की हाइट होगी वो कितनी हो जाएगी, एच हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं एच लिख सकता हूँ। इसी प्रकार से अगर मैं ये वाली triangle की बात करता हूँ, triangle ए डी सी, तो इसका भी क्षेत्रफल होगा एक बटा दो इंटू आधार क्या है इसका, आधार मैंने एक माना है क्योंकि दोनों बराबर हैं, तो यहाँ पे एक है तो ये भी एक हो गया, तो ये मैंने एक मान लिया इंटू इसका भी एच क्या हो जाएगा, क्योंकि इसमें हाइट मैंने बोला कि त्रिभुज में हाइट एक ही होती है, जहाँ पर लंब होगा वही उसका हाइट हो जाएगी, तो इसकी भी हाइट होगी एच। तो अगर मैं इन दोनों का अनुपात निकालूं तो एक बटा दो से एक बटा दो कैंसिल, एक से एक कैंसिल और एच से एच कैंसिल। तो यहाँ पे कितना आ रहा है, यहाँ पर एक आ रहा है, यहाँ पे एक आ रहा है, यानी इनका जो क्षेत्रफलों का अनुपात होगा वो भी एक अनुपात एक की फॉर्म में होता है। तो यहाँ से मुझे दो चीज़ें समझ में आ गई। पहली चीज़, जो माध्यिका होती है वो आधार को दो बराबर भागों में बांटती है या एक अनुपात एक में बांटती है। और दूसरा, इनका जो क्षेत्रफल होगा, ये जो दो त्रिभुज हमने यहाँ पे बनाए उनका जो क्षेत्रफल होगा वो भी इनके बराबर होगा, क्योंकि यहाँ पे एक अनुपात एक आया तो यहाँ पे भी एक अनुपात एक आया। तो अगर यहाँ पे दो अनुपात एक आता तो जो क्षेत्रफल होता वो भी दो अनुपात एक की फॉर्म में होता। अगर यहाँ पे ये जो लंबाई है ये तीन अनुपात दो आता तो जो क्षेत्रफल होगा वो भी तीन अनुपात दो की फॉर्म में होता। ठीक है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। और दूसरी प्रॉपर्टी इसी पे बेस्ड है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, माध्यिका त्रिभुज को दो बराबर क्षेत्रफलों वाले भागों में बांटती है, जो कि मैंने आपको यहाँ पे बता दिया कि अगर मैंने यहाँ पे माध्यिका इस प्रकार से ड्रॉ कर दी तो दो त्रिभुज बनेंगे और इन दोनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल बराबर होगा। ठीक, तो ये हो गई इसकी दूसरी प्रॉपर्टी। अब तीसरी प्रॉपर्टी ये आती है कि तीनों माध्यिकाएं त्रिभुजों को छह बराबर क्षेत्रफलों में बांटती है। अब देखो इसका क्या मतलब हुआ, अगर मैं इसी प्रकार से एक triangle ड्रॉ करता हूँ ए बी सी, ठीक है। और मान लीजिए इस त्रिभुज का केंद्रक यहाँ पे है, तो यहाँ से मैंने इस प्रकार से लंब पे तीन रेखाएं इस प्रकार से डाल दी और इसको अगर मैं जी नाम दे देता हूँ, देखो इसको हम जी से डिनोट करते हैं क्योंकि इसको गुरुत्व केंद्र भी बोला जाता है, इसलिए यहाँ पे मैं जी लिख सकता हूँ। लिखने के लिए कुछ भी लिख दो, बट याद रखने के लिए आप जी के नाम से इसको याद रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस प्रकार से जी डाल दिया। अब देखो एक त्रिभुज ये वाला बन रहा है, एक त्रिभुज ये बन रहा है triangle जी बी सी। तो अगर मैं यहाँ से इस प्रकार से एक माध्यिका डाल देता हूँ, अगर मैं इसको डी नाम दे दूँ, तो यहाँ पे देखो मैंने क्या बोला कि ये जो बेस है इसको दो बराबर भागों में बांटती है और इसी प्रकार से क्षेत्रफल को भी दो बराबर भागों में बांटेगी। तो अगर ये एक अनुपात एक है तो क्षेत्रफल भी एक अनुपात एक होगा। इसी प्रकार से अगर मैं यहाँ से एक माध्यिका डालता हूँ तो इसको अगर मैं एफ नाम दे देता हूँ तो ये भी एक और एक होगा इसका क्षेत्रफल। इसी प्रकार से यहाँ से अगर मैं डालता हूँ तो यहाँ पे भी हो जाएगा ये एक अनुपात एक। तो इन सब का क्षेत्रफल देखो बराबर हो गया। और टोटल कितने triangle बन रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच है। तो अगर मैं इस प्रकार से triangle ड्रॉ करूं तो यहाँ से एक माध्यिका ये वाली होगी, दूसरी माध्यिका ये होगी और तीसरी माध्यिका ये होगी। तो छः triangle बन रहे हैं। तो इन सब का जो क्षेत्रफल होगा वो बराबर होगा, यानी अगर ये ए बी सी है, यहाँ पे इसको डी ई एफ मानता हूँ, तो कोई सा भी triangle ले लो, ये मैंने जी माना है, तो कोई सा भी triangle, triangle एफ मतलब A F, A G F, A G F अगर मैं लेता हूँ तो इसकी जो वैल्यू होगी, इसकी जो वैल्यू होगी वो इसके बराबर भी होगी, इसके बराबर भी होगी, इसके बराबर भी होगी, इनके बराबर, मतलब सबके बराबर होगी। तो मैं यहाँ पे ये लिख सकता हूँ कि त्रिभुज ए बी सी इसकी जो वैल्यू होगी वो बराबर होगी six into triangle A G F के बराबर, ठीक है। और वही चीज़ मैंने आपको यहाँ पे बताई है, ठीक। तो ये इसकी तीसरी प्रॉपर्टी हो गई। अब चौथी प्रॉपर्टी क्या होगी कि जो केंद्रक होता है वो माध्यिका को दो अनुपात एक में बांटता है। अब ऐसे क्यों होता है, देखो अब देखो अगर केवल ये वाली माध्यिका को अगर मैं लेता हूँ तो इसमें देखो इस प्रकार से मैंने triangle ड्रॉ किया ए बी सी, ए बी और सी, और यहाँ पे सेंटर है इसका, और ये मैंने पूरी माध्यिका ले ली, ये इसका सेंटर है, ये मैंने ड्रॉ करा इस प्रकार से ये वाला, ठीक है। और यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी होगी, एक होगी। इसी प्रकार से देखो एक ये है, एक ये है, मतलब ये पूरे की वैल्यू कितनी होगी, एक प्लस एक, तो ये पूरे की वैल्यू हो जाएगी दो। तो इसका क्षेत्रफल एक है, इसका क्षेत्रफल दो है। और मैंने अभी आपको क्या बताया कि जितना इनके क्षेत्रफल का अनुपात होगा उतना ही जो ये बेस है उनकी वैल्यू होती है। जैसे अगर मैं इसको बेस मानूं, यानी अगर मैं यहाँ से देखूं इसको, तो ये तो इसका बेस हो गया, तो इनका क्षेत्रफल है दो अनुपात एक में, तो जो बेस होगा इनकी वैल्यू भी क्या हो जाएगी, दो अनुपात एक के अनुपात में होगी।
ठीक है, तो यहीं से हमने क्या निकाला, जो केंद्रक होगा वो माध्यिका को दो अनुपात एक में बांटता है। तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ, अगर मैंने इसको जी माना है तो ए जी अनुपात, यहाँ पर लिख देता हूँ ए जी अनुपात जी डी की जो वैल्यू होगी वो दो अनुपात एक होगी। इसी प्रकार से अगर मैं ये वाली माध्यिका को लेता हूँ तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये दो होगा, ये एक होगा। इसी प्रकार से अगर मैं ये वाली माध्यिका को लेता हूँ तो ये दो होगा और ये एक होगा। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो साइड आपको लंबी लग रही है वो दो होगी और जो छोटी लग रही है वो एक होगी। ठीक है, या इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं कि जिस तरफ शीर्ष होगा उस तरफ दो होगा और जिस तरफ भुजा होगी उस तरफ एक होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं केंद्रक के बारे में और माध्यिका के बारे में, जो कि आपको पता होनी चाहिए। अब देखो इसमें दूसरी चीज़ आती है अंतःकेंद्र, जो कि कोण समद्विभाजक से मिलकर बना होता है। अब देखो ये कोण समद्विभाजक क्या होता है, तो अगर इस प्रकार से कोई triangle में ड्रॉ करता हूँ तो यहाँ पे ए होगा, यहाँ पे बी होगा और यहाँ पे सी होगा। अब जैसे कि इसके नाम ही से पता लग रहा है कोण, तो कोण कौन कौन से हैं अभी, क्योंकि अंतः की बात हो रही है तो अभी यहाँ पे जो कोण होंगे वो इंटरनली कोण में लूँगा। तो तीन इंटरनली कोण हो गए। सम का मतलब होगा समान, द्वि का मतलब होगा दो और भाजक का मतलब होगा भाग। इसका मतलब क्या होगा कि जो कोण को दो बराबर भागों में बांटे। तो अगर मैं यहाँ से इस प्रकार से कोई लाइन ड्रॉ करता हूँ और ये जो लाइन है इस कोण को, कोण ए को दो बराबर भागों में बांटेगा, तो मतलब इसकी वैल्यू ए बाई टू होगी, इसकी वैल्यू ए बाई टू होगी। तो तब मैं इस रेखा को कोण समद्विभाजक कह सकता हूँ, जो कि मैंने यहाँ पर लिखा है। देखो इसमें भी लिखा है कि वह रेखाखंड जो त्रिभुज के शीर्ष से प्रारंभ होता है, शीर्ष मतलब यहाँ से प्रारंभ होता है, एवं कोण को दो समान भागों में बांटता है। तो ये जो कोण है इसको दो बराबर भागों में बांटता है, इसको कोण समद्विभाजक बोला जाता है। इसी प्रकार से अगर मैं यहाँ से कोण समद्विभाजक डालूँ तो कोण समद्विभाजक को मैं इस प्रकार से क्रॉस करके डिनोट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैंने कोण समद्विभाजक डाल दिया तो जो कोण सी है इसको भी दो बराबर भागों में बांटेगा, और यहाँ से अगर मैंने कोण समद्विभाजक डाल दिया तो इसको भी, यानी जो कोण बी है इसको भी दो बराबर भागों में बांटेगा। तो तीन कोण समद्विभाजक हो गए और जहाँ पे ये मिलेंगे इसको बोला जाता है अंतःकेंद्र। अंतःकेंद्र या इसको Incentre बोला जाता है। अब देखो इसको Incentre क्यों बोला जाता है, क्योंकि इसको केंद्र मानकर अगर इसकी एक भुजा को टच करके अगर मैं एक सर्कल इस प्रकार से ड्रॉ करता हूँ तो ये सर्कल जो है वो तीनों जो भुजाएं हैं उनको टच करेगा। अगर मैंने केवल एक भुजा को टच करा यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो जो मैं सर्कल बनाऊँगा वो तीनों भुजाओं को टच करेगा। मतलब क्या हुआ, देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जितनी दूरी होगी उतनी ही दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक की होगी और उतनी ही दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक की होगी, तभी वो क्या करेंगे, तीनों को टच करेंगे। तो इसीलिए इसको अंतः केंद्र बोला जाता है और इसको बोला जाता है अंतः वृत्त, जो वृत्त बनता है उसको अंतर्वृत्त कहते हैं। देखो यहाँ पे आपको ढंग से समझ में नहीं आ रहा होगा, ये अगर इसका अंतः केंद्र है तो यहाँ से अगर मैंने कोई सर्कल ड्रॉ कर दिया तो इस प्रकार से सर्कल बनेगा, यानी इसको भी टच करेगा, इसको भी टच करेगा और इसको भी टच करेगा। देखो ये ऊपर बन गया, थोड़ा मैं यहाँ अगर यहाँ पे इसको बना देता हूँ तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो दूरी होगी उतनी ही दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक होगी और उतनी ही दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक होगी, मतलब ये इनकी रेडियस हो जाएगी। इसको बोला जाता है अंतः त्रिज्या और ये होगा अंतःवृत्त। अब देखो इसकी भी कुछ प्रॉपर्टीज़ आपको ध्यान रखनी होंगी। तो कौन कौन सी प्रॉपर्टी ध्यान रखनी है, मान लीजिए कोई त्रिभुज मैंने बना दिया ए बी सी और यहाँ से मैंने एक कोण समद्विभाजक डाल दिया। कोण समद्विभाजक मतलब ये भी ए बाई टू होगा और ये भी ए बाई टू होगा, ठीक है। तो इसमें जो भुजा होती है, ये वाली जो भुजा है जहाँ से मैंने इसको कोण समद्विभाजक डाला वहाँ से जो दो भुजाएँ निकलेंगी यानी ए बी और ए सी, तो इन दोनों का जो अनुपात होगा वो जिस भुजा पर मैंने ये समद्विभाजक डाला यानी भुजा बी सी पर, इनका जो अनुपात होगा वो अगर मैं इसको डी मानता हूँ तो बी डी और डी सी इसके अनुपात के बराबर होगा। एक चीज़ तो आपको ये ध्यान रखनी है। क्या ध्यान रखना है कि जहाँ से मैंने ये समद्विभाजक डाला वहाँ से जो दो भुजाएं निकलेंगी यानी ए बी और ए सी, इनका अनुपात बी डी और डी सी के बराबर होता है। एक चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि ये जो त्रिभुज होगा यहाँ पे अगर इसका अंतः केंद्र है तो ये मैंने इस प्रकार से कोई अगर यहाँ पे सर्कल ड्रॉ कर दिया तो ये पूरे त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा, त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल होगा का क्षेत्रफल बराबर होगा आर इंटू एस के, जहाँ पे आर जो होगा वो अंतः केंद्र की जो त्रिज्या होगी वो होगी और जो एस होगा एस बराबर होगा त्रिभुज का अर्ध परिमाप यानी A plus B plus C by two, क्योंकि परिमाप मतलब पूरी माप। तो अगर मैं यहाँ से चलना प्रारंभ करता हूँ तो इसके सामने वाली ये भुजा ए होगी, ये भुजा बी होगी और ये भुजा सी होगी। तो पूरा मापना है तो A plus B plus C, तो A plus B plus C और अर्ध परिमाप मतलब इसका आधा करना है तो एस की वैल्यू इसके बराबर होगी। तो इससे भी मैं इसका क्षेत्रफल निकाल सकता हूँ। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है। तीसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि अगर मैं इस प्रकार से मैंने क्या कर दिया, यहाँ से तीन कोण समद्विभाजक डाल दिए, या मैं इसको अगर यहाँ पे इस प्रकार से ड्रॉ करता हूँ ए बी और सी, एक समद्विभाजक ये डाल दिया, दूसरा ये और तीसरा ये वाला। तो यहाँ पे ये जो केंद्र है इसको मैं आई से डिनोट कर सकता हूँ। आई से क्यों डिनोट करूँगा, क्योंकि इन सेंटर में स्टार्टिंग में आई आता है, तो याद रखने के लिए इसको मैं आई से डिनोट कर सकता हूँ। तो जो कोण बी आई सी यानी ये वाला जो कोण होगा, ये वाला कोण, इसकी वैल्यू होती है 90 प्लस एंगल ये वाला जो कोण होगा, यानी B A C upon two के बराबर। ये इसकी तीसरी प्रॉपर्टी आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, अब देखो ऐसे क्यों होता है आपको ये जानना है तो सबसे पहले देखो यहाँ पे मैंने कोण समद्विभाजक बोला, मतलब ये भी ए बाई टू होगा, ये भी ए बाई टू होगा, ये बी है तो ये बी बाई टू होगा, ये भी बी बाई टू होगा, ये सी है तो ये सी बाई टू होगा और ये भी सी बाई टू होगा। तो अगर मैं ये वाले triangle की बात करूँ तो इसमें बी बाई टू ये है, सी बाई टू ये है, तो ये वाला कोण कितना हो जाएगा, क्योंकि त्रिभुज के अंतःकोणों का योग 180 होता है, तो 180 में से माइनस करूँगा मैं बी बाई टू और माइनस करूँगा मैं सी बाई टू। तो अगर मैं माइनस कॉमन लेता हूँ तो यहाँ पे होगा बी प्लस सी बाई, इसको मैं टू लिख सकता हूँ, तो इसके बराबर होगा। और मुझे पता है कि ये वाला अगर मैं एंगल लेता हूँ तो इसमें angle A plus angle B plus angle C, इसकी वैल्यू होती है 180 के बराबर। तो यहाँ से अगर मैं बी और सी की वैल्यू निकालूँ तो ये हो जाएगा 180 माइनस ए। ठीक है, तो यहाँ पर बी और सी की वैल्यू मैं डाल सकता हूँ 180 माइनस ए, तो ये कितना हो जाएगा, अब ये हो जाएगा 180 माइनस, अब देखो बटे दो है तो बटे दो इसके भी होगा, इसके भी होगा, ये प्लस है तो अगर मैं माइनस खोलूँगा तो ये माइनस हो जाएगा, इससे ये कैंसिल, तो यहाँ पे होगा 90, और ये माइनस है, ये भी माइनस है, तो माइनस माइनस का प्लस, तो ये होगा कोण ए बाई टू, तो इसमें से ये माइनस तो 90 प्लस कोण ए बाई टू, और कोण ए की वैल्यू मैंने आपको बताई बी ए सी में इसको लिख सकता हूँ, जो कि मैंने यहाँ पे आपको बता दिया, इसके बराबर होते हैं। बाकी इसके डिटेल में नहीं जाएंगे, आपको ये तीन चीज़ें ध्यान रखनी है। पहली चीज़ है इनका जो अनुपात होगा, भुजाओं का जो अनुपात, इन दोनों भुजाओं का अनुपात इसके अनुपात और इसके अनुपात के बराबर होगा। अब देखो अगर मैं ये वाले कोण समद्विभाजक को लेता हूँ तो इसमें क्या होगा, इसकी वैल्यू, तो पहली भुजा है इसमें ए सी, क्योंकि मैंने बोला यहाँ से निकलेगी जो भुजाएँ उनका अनुपात, तो ए सी अनुपात यहाँ पे बी है ना, तो बी सी, इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, ए, यहाँ पे अगर मैं ई मानता हूँ तो ए ई अनुपात ई बी के बराबर होगी। ठीक है, इसी प्रकार से आप ये वाले का निकाल सकते हैं। तो पहली चीज़ ये होगी। दूसरी चीज़, ये जो पूरे त्रिभुज है इसका जो क्षेत्रफल होगा वो आर इंटू एस के बराबर होगा। और तीसरी चीज़, ये जो कोण होगा, ये जो कोण होता है उसकी वैल्यू 90 प्लस ये वाले कोण के हाफ के बराबर होती है। ठीक, और लास्ट चीज़ में आपको इसमें ये ध्यान रखनी है कि जो कोण समद्विभाजक यानी इसकी जो वैल्यू होती है, इसकी वैल्यू या इसका अगर मैं अनुपात निकालूं तो ए आई ए आई अनुपात आई, अगर मैं इसको डी मानता हूँ, I D अनुपात I D, इसको जो वैल्यू होगी वो बी प्लस सी अनुपात ए के बराबर होगी। कब होगी, जब ये ए है, ये बी है और ये सी है। ठीक, इसी प्रकार से अगर मैं ये वाले अनुपात को निकालूँ, इसका, इसका अनुपात निकालूँ तो यहाँ पे क्या है, ए और बी है, मतलब इसका होगा ए प्लस बी अनुपात यहाँ पे क्या है, ये वाला सी है तो यहाँ पे सी हो जाएगा। या मैं इसको आपको ढंग से समझाना चाहूँ तो कैसे हो जाएगा, देखो अगर मैं इस प्रकार से कोई triangle ड्रॉ करता हूँ ए बी सी, तो इसके सामने वाली भुजा ए होगी, ये बी होगी और ये सी होगी। तो अगर मैंने यहाँ पे कोण समद्विभाजक डाल दिया, ये इसका केंद्रक है, तो अगर मैं इसको आई मानता हूँ तो जो ए आई अनुपात आई ए की वैल्यू होगी, आई ए नहीं आई, अगर मैं यहाँ पे इसको डी मानता हूँ तो जो I D की वैल्यू होगी वो B plus C, B plus C अनुपात ए के बराबर होगी। इसी प्रकार से अगर मैं यहाँ से कोण समद्विभाजक डालता हूँ इस प्रकार से, तो जो बी आई अनुपात आई, अगर मैं इसको ई मानता हूँ, आई ई की वैल्यू होगी वो ए सी, ए सी अनुपात बी के बराबर होगी। और यहाँ से अगर मैं कोण समद्विभाजक इस प्रकार से डालता हूँ, इसको मैं अगर एफ मानता हूँ तो जो सी आई की अनुपात I F की वैल्यू होगी वो ए प्लस बी अनुपात सी के बराबर होगी। ठीक है, ये लास्ट चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है। ठीक, अब देखो इसमें अगला आता है परिकेंद्र, जो कि लंब समद्विभाजक से मिलकर बना होता है। अब ये लंब समद्विभाजक क्या चीज़ होती है? रेखाखंड जो त्रिभुज की भुजा के साथ समकोण बनाते हुए उसे दो समान भागों में बांटता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखो इस प्रकार से अगर कोई मैं triangle ड्रॉ करता हूँ ए बी सी, तो इसमें क्या लिखा है, रेखाखंड जो त्रिभुज की भुजा के साथ, भुजा के साथ समकोण बनाते हुए उसे दो समान भागों में बांटता है। तो अगर मैं ये वाली भुजा को लेता हूँ, भुजा बी सी, उसको क्या करता है, दो समान भागों में बांटता है। यानी अगर यहाँ से ये इसको दो बराबर भागों में बांट रहा है, इसको अगर मैं डी मानता हूँ तो जितनी वैल्यू बी डी की होगी उतनी वैल्यू डी सी की होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे लिखा है दो समान भागों में बांट रहे हैं और साथ में क्या कर रहा है, भुजा के साथ समकोण बनाते हुए। तो अगर समकोण की बात करूँ तो इस प्रकार से समकोण बनेगा, तो ये 90 हो गया, ठीक है, तभी समकोण बनेगा। तो ये जो लाइन मैंने ड्रॉ करी इसको हम लंब समद्विभाजक कह सकते हैं। इसी प्रकार से अगर मैं ये वाली भुजा की बात करता हूँ तो यहाँ से इसको अगर मान लीजिए इसको दो बराबर भागों में बांट रहे हैं, तो ये मैंने अगर इस प्रकार से ड्रॉ कर दिया, यहाँ पे 90 का कोण बनना चाहिए। इसी प्रकार से इस भुजा को अगर यहाँ पे दो बराबर भागों में बांट रहा है तो अगर यहाँ पे 90 का कोण बन रहा है तो ये इसका लंब समद्विभाजक हो गया। और जहाँ पे ये तीनों लाइनें मिलती हैं, तीनों लाइनें जहाँ पे मिलती हैं उसको परिकेंद्र बोला जाता है। और इसकी डेफिनेशन की अगर मैं बात करूँ तो वह बिंदु जहाँ भुजाओं के लंब समद्विभाजक मिलते हैं परिकेंद्र कहलाता है। परिकेंद्र हमेशा तीनों शीर्षों से समान दूरी पर होता है। ठीक है, तो इसको भी मैं आपको आगे समझाऊंगा। तो ये जो बिंदु होगा ये परिकेंद्र होगा। अब इसका नाम परिकेंद्र क्यों पड़ा, क्योंकि इसको केंद्र मान के अगर इसके एक शीर्ष को टच करते हुए मैं एक सर्कल ड्रॉ करूँ इस प्रकार से, तो ये इसको भी टच करेगा और इसको भी टच करेगा। ठीक है, एक सर्कल मैंने इसको केंद्र मान के इसके एक शीर्ष से अगर मैं सर्कल ड्रॉ करूँ तो जो सर्कल होता है वो इस ये वाले शीर्ष को भी टच करेगा और ये वाले शीर्ष को भी टच करेगा। बोलने का मतलब क्या हुआ, जितनी दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक होगी उतनी ही दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक होगी और उतनी ही दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक होगी, क्योंकि अब ये वाली चीज़ क्या बन गई, इसकी रेडियस बन गई। और यही चीज़ यहाँ पे लिखी गई है, परिकेंद्र हमेशा तीनों शीर्षों से समान दूरी पर होता है, तीनों शीर्षों से समान दूरी पर होता है। ठीक, तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई होगी। अब देखो इसका फिगर मैं ढंग से आपको बता के दिखाऊं तो इस प्रकार से कोई triangle होगा और ये इनका सेंटर होगा। तो यहाँ से अगर मैं कोई सर्कल ड्रॉ करता हूँ तो इस प्रकार से ये तीनों शीर्षों को टच करके हुए जाएगा और ये इसका आर हो गया, ये भी आर हो गया और ये भी आर हो गया। तो ये ए है, ये बी है और ये सी है, और इसको यहाँ पे ये परिकेंद्र हो गया या इसको मैं ओ से डिनोट कर सकता हूँ। तो ये हो गया। अब देखो अगर ये वाले कोण की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है, यानी कोण बी ओ सी, इसकी जो वैल्यू होती है वो इसके दोगुने के बराबर होती है, यानी कोण बी ए सी इसके दोगुने के बराबर होगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो इसमें दो चीज़ें ध्यान रखेंगे। पहली चीज़ तो ये ध्यान रखेंगे कि जो परिकेंद्र होगा वो हमेशा तीनों शीर्षों से समान दूरी पर होगा, जो कि मैंने आपको बता दिया कि क्यों होता है। और दूसरी चीज़ ये ध्यान रखनी है कि जो कोण बी ओ सी, मतलब ये वाले जो कोण की वैल्यू होती है वो ये वाले कोण के दोगुने के बराबर होती है। इसी प्रकार से अगर मैं ये वाले कोण की बात करूँ, यानी एंगल बी ओ ए, इसकी जो वैल्यू होगी वो इसके पीछे कौन सा कोण है, ये वाला कोण बी सी ए, इसके दोगुने के बराबर होगा। और ये वाले कोण की मैं बात करूँ तो इसके पीछे कौन सा कोण है, ये वाला, तो जो एंगल ए ओ सी की वैल्यू होगी वो ए बी सी के दोगुने के बराबर होगी। ठीक, तो ये दो चीज़ें इसमें ध्यान रखनी है। और ये जो त्रिभुज है, त्रिभुज ए बी सी, इसका जो क्षेत्रफल होता है वो बराबर होगा A B C upon four into R, जहाँ पर आर क्या चीज़ है, इसका जो रेडियस है, यानी ये जो सर्कल है इसके रेडियस के बराबर। तो इसका क्षेत्रफल मैं इससे निकाल सकता हूँ। ठीक है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। तो परिकेंद्र में क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। पहली चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि परिकेंद्र हमेशा तीनों शीर्षों से समान दूरी पर होता है। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि जो कोण होगा, ये वाला जो कोण होगा इसके दोगुने के बराबर होगा, या ये वाला जो कोण होगा इसके दोगुने के बराबर होगा, और ये वाला जो कोण होगा इसके दोगुने के बराबर होगा। और तीसरी चीज़ ये ध्यान रखनी है कि अगर मैं त्रिभुज ए बी सी की वैल्यू निकालूं तो उसकी वैल्यू निकालने के लिए मुझे ए बी सी, मतलब इसके सामने वाली ये वाली भुजा है तो ये ए हो गया, इसके सामने ये वाली भुजा है ये बी हो गया, और इसके सामने ये वाली भुजा है ये सी हो गया। तो ए बी सी यानी इनको गुणा करेंगे और बटे में फोर इंटू त्रिज्या, जो इस सर्कल की त्रिज्या होगी उसके बराबर हो जाएगी। तो ये तीन चीज़ें आपको इसमें ध्यान रखनी है। अब देखो चौथा आता है लंब केंद्र जो कि शीर्ष लंब या अभिलंब से मिलकर बना होता है। तो लंब केंद्र क्या चीज़ होगी? वह बिंदु जहाँ किसी त्रिभुज के तीनों अभिलंब मिलते हैं। अब ये अभिलंब क्या चीज़ होगी कि किसी भी त्रिभुज में एक भुजा के विपरीत शीर्ष से डाला गया लंब अभिलंब कहलाता है। अगर मैं इसको आपको एक triangle से समझाऊं तो अगर मैं इसको ए बी सी मानता हूँ तो इसमें लिखा है किसी भी त्रिभुज में एक भुजा, तो मान लीजिए कोई सी भी भुजा मैं लेता हूँ, बी सी भुजा अगर मैं लेता हूँ, भुजा के विपरीत शीर्ष, इस भुजा के विपरीत या इसके सामने वाला शीर्ष कौन सा है, ये वाला है। तो शीर्ष से भुजा पर डाला गया लंब, लंब का मतलब 90 डिग्री। तो अगर मैं यहाँ से इस प्रकार से 90 डिग्री के एंगल पर एक रेखा यहाँ पर ड्रॉ करता हूँ तो ये जो रेखा होगी वो अभिलंब कहलाती है या शीर्ष लंब कहलाती है। इसी प्रकार से यहाँ से परपेंडिकुलर ही एक लाइन ड्रॉ करता हूँ और यहाँ से भी परपेंडिकुलर ही एक लाइन ड्रॉ करता हूँ। जहाँ पर तीनों प्रतिच्छेदित होती हैं या जहाँ पर ये तीनों मिलती हैं इसको हम लंब केंद्र कहते हैं, लंब केंद्र, ठीक है। और इसको मैं ओ से डिनोट कर सकता हूँ। तो इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ये जो कोण होगा और ये जो कोण होगा इनकी वैल्यू 180 के बराबर होती है, यानी angle B O C plus angle B A C, इनका जो योग होगा वो 180 डिग्री के बराबर होगा। अब देखो अभिलंब और लंब समद्विभाजक, लंब समद्विभाजक जो कि मैंने आपको तीसरे केंद्र में बताया होगा, इन दोनों में क्या फ़र्क होता है, क्योंकि लंब यहाँ पे भी आ रहा है, लंब यहाँ पे भी आ रहा है, यानी 90 का कोण यहाँ पे भी बन रहा है और ये 90 का कोण यहाँ पे भी बन रहा है। तो इनमें क्या फ़र्क होता है, जो अभिलंब होता है वो किसी भी त्रिभुज में शीर्ष से डाला जाता है। शीर्ष से डालने का मतलब यहाँ से अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करूँ और यहाँ पे अगर 90 का कोण बने तो तब ये अभिलंब कहलाएगा या शीर्ष कहलाएगा। जबकि जो लंब समद्विभाजक होता है उसमें क्या होता है कि किसी त्रिभुज में पहले मान लीजिए यहाँ पे मुझे लंब समद्विभाजक डालना है तो इसको पहले ये वाली जो भुजा है इसको पहले मैं दो बराबर भागों में बांटूंगा, तो बराबर भाग हो गए। जब बराबर भागों में बांटूंगा तो जो पॉइंट होगा वहाँ से मैं 90 डिग्री का कोण बनाऊंगा, तो ये इसका लंब समद्विभाजक होगा। और ये ज़रूरी नहीं है कि ये जो लंब समद्विभाजक होगा ये इसके शीर्ष से जाके मिलेगा, ये कोई ज़रूरी नहीं है, मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है। जबकि अभिलंब में क्या होता है, ये 90 डिग्री का कोण यहाँ पे बनना चाहिए और ये शीर्ष से मिलना चाहिए, और इसमें ये ज़रूरी नहीं है कि ये दोनों बराबर भागों में बांटें, ठीक। तो ये दोनों डिफरेंस होता है अभिलंब और लंब समद्विभाजक में, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। अब इसमें पांचवा और लास्ट आता है बाह्य केंद्रक। तो ये उसी के जैसे है जैसे हमने दूसरा वाला पढ़ा था, मतलब जैसे हमने Incentre पढ़ा था। तो Incentre में क्या होता है, कोई त्रिभुज हम इस प्रकार से ड्रॉ करते हैं, और कोण समद्विभाजक मतलब इसमें जो अंतःकोण है उसको दो बराबर भागों में बांटा जाता है, जबकि जो बाह्य केंद्रक में होता है उसमें ये जो बाह्य कोण है, इसको मैं और आगे बढ़ाऊं, ये बाह्य केंद्र है, इसको भी मैं आगे बढ़ाऊं तो ये जो बाह्य कोण है इनको दो बराबर भागों में बांटा जाता है। तो अगर मैं यहाँ से इस प्रकार से एक लाइन ड्रॉ करूँ और ये जो लाइन है, ये ये जो बाह्य कोण है इसको दो बराबर भागों में बांटे, मतलब अगर ये ए है, ये बी है, ये सी है, तो ये हो जाएगा ए बाई टू और ये भी हो जाएगा ए बाई टू। तो इसको दो बराबर भागों में बांटे, इसको मैं डी मानता हूँ, तो ये जो ए डी होगा ये बाह्य कोण समद्विभाजक हो जाएगा। तो इसमें मैंने आपको भुजाओं का अनुपात बताया था, यानी जहाँ से ये डाला जाता है तो वो जो दो भुजाएं हैं, मतलब ए बी अनुपात ए सी, ये दोनों भुज-, भुजाओं की जो अनुपात होगा वो बी डी, बी डी अनुपात सी डी इसके बराबर होगा। जो कि मैंने आपको इसमें बताया था कि अगर मैं अंतःकोण में इस प्रकार से अंतःकोण समद्विभाजक डालूं और यहाँ पे इसको डी मानता हूँ, तो इन दोनों का जो अनुपात होगा वो बी डी और डी सी के बराबर होगा। वही अनुपात इसके बराबर बाह्य कोण में भी वही अनुपात होगा बी डी और सी डी का। ठीक है, तो ये चीज़ आपको बाह्य केंद्र में ध्यान रखनी है। अब देखो ये सारी चीज़ें जानने के बाद अब बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन की ओर। देखो इसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया है, किसी त्रिभुज के तीनों शीर्षों से विपरीत भुजाओं पर डाले गए लंबों का प्रतिच्छेदन बिंदु उस त्रिभुज का कौन सा केंद्र है। तो शीर्षों से विपरीत भुजाओं पर डाला जा रहा है, यानी जिसको अभिलंब बोला जाता है, और अभिलंब से क्या बनता है, लंब केंद्र बनता है। ठीक, तो यानी बी वाला हमारा आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन दिया है, किसी त्रिभुज के तीनों शीर्षों से खींचे गए कोणों के समद्विभाजकों का प्रतिच्छेदन बिंदु उस त्रिभुज का कौन सा केंद्र है। तो कोण समद्विभाजक से बनता है अंतः केंद्र, यानी डी वाला हमारा आंसर होगा। अगला दिया है किसी त्रिभुज की तीनों माध्यिकाओं का प्रतिच्छेदन बिंदु, तो माध्यिकाओं से बनता है केंद्रक। ठीक, और इसमें लास्ट क्या दिया है कि किसी त्रिभुज की भुजाओं के तीनों लंबार्धकों का प्रतिच्छेदन बिंदु निम्नलिखित में से कौन सा है। लंबार्धक या इसको लंब समद्विभाजक भी बोला जाता है, समद्विभाजक। तो लंब समद्विभाजक से क्या बनता है, परिकेंद्र बनता है, यानी बी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इनको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो वीडियो काफ़ी लंबा बन गया है, तो इसके जो बाकी क्वेश्चन हैं वो हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।